दोस्तो एक समय था जब विकट कीपर 8-10 नंबर पर बल्ले बाजी किया करते थे। सुनकर थोड़ा आजीब लगता है ना कि जो विकट कीपर बल्ले बाज आज उपरी करमे बल्ले बाजी करते हैं, वो केवल एक नाइट वासमेन के तौर पर ही कभी उपर बल्ले बाजी करते हैं। पर अन्तु सच है, यह दोड़ था जब एक विकट कीपर का चायन केवल कीपिंग करने के लिए प्लेइंग लेबन में होता था। बल्ले बाजी के लिए नहीं, लेकिन कहते हैं ना परिवर्तन प्रकरती का नियम है। जैसे जैसे समय बीता गया टीमों ने महसूस किया कि अगर विश्व क्रिकट में अपना दबदबा बनाना है तो अपने खेलने का स्तर उचा करना होगा। इसके लिए बल्ले बाजी में गहरा इलानी होगी। और यहीं से तलाश शरू हुई ऐसे खिलाडियों की जो बढ़िया विकट कीपिंग के साथ नरंतर मध्य और उपरी क्रमे बल्ले से भी कुछ कमाल कर दिखाएं। क्योंकि ऐसे खिलाडी ना केवल एक अतरिक्त डाइमेंशन लाते हैं बलकि इससे किसी भी टीम के बल्ले बाजी लाइनप में भी और संतुलन आता है। इसी के परडाम सुरूप, विशको इयान हिली, एडम गलगरिष्ट, मार्क पाउचर और कुमार संगकारा जैसे महान विकट की पर बल्ले बास मेले। हाला कि नब्बे के दर्शक में भारत के पास कुछ समय तक नैनमोंगिया और किरण मोरे जैसे खिलाडी रहे। परंतु बल्ले से अधक योगदान ना दे पाने के करड़ कई वर्सों तक ये भारत की सबसे कमजोर कड़ी रही। और कोई उपयोक्त विकलप ना मिल पाने के करड़ राहूल दर्वेड को टीम मैनेजमेंट ने विकट कीपिंग की कमान सोबी। और उन्होंने भी इस जब्मेदारी को बाखो भी निभाया। इसकी बदोला टीम में एक अधर्वेड बल्ले बाज को भी खिलाया जाने लगा। क्योंकि अब दर्वेड उपरी करब के बल्ले बाज थे जो कभी-कभी सलामी बल्ले बाजी भी क्या करते थे। उनका वर्कलोट समालने के लिए एक अच्छे विकट कीपर की खोज अभी भी जारी थी। और इसी दोरान कई एक्सपेरिमेंट भी हुए। और अखरकार 2005 में कड़ी मशक्कत के बाद भारत को वेश्व का सबसे बहतरीन विकट कीपर बल्ले बाज महेंदर सिंग धोनी के रूप मिला। धोनी मौका मिलते ही कसावटी पर खरे उतरे। और साथ ही उन्होंने कई रिकॉर्ड बनाते हुए विकट कीपर बल्ले बाजों के लिए कई नए पैमा ने स्थापित किये। अलकि शुरू में उनकी तकनीकी उतनी बढ़िया नहीं थी और क्योंकि उनकी बल्ले बाजी गजब की थी तो उनका स्थान टीम में पक्का हो गया। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं। अब क्योंकि धोनी ने विकट कीपिंग बल्ले बाजी का स्थर काफी उचा उठा दिया था इससे टीम में मानो एक खोर मची थी जिसमें धोनी सबसे आगे थे और उनके समकक्षों के लिए गल्ती की गुनजाईश बिलकुल नहीं थी। उनके टीम में पक्के स्थान का अर्थ था उस वक्त के अन्ड सर्प्सिष्ट कीपर जो दरभा के वरस अपने करियर में आगे नहीं भड़ पाए। और परियात मौके ना मिलने के कारड वेदे मुखाबले भी ना खेल सके। दोस्तो आज नारटीवी की स्खास पेशकस में हम आपसे बात करने वाले हैं और विकेट कीपर बल्लेबाजों की जिनका करियर धोन युग में होने के कारड बुलंदियों को ना चू सका और विमातरुन की परच्छाई बनकर रह गये। हमारे स्लेश में पाचवे नंबर पर हैं रधिमान साहा। ड्रंक्स ले जाते देखा गया। उन्हें मौके तम में ले जब 2014 में धोनी ने टेस्ट से सन्यास लिया। और 2017 में उस्ट्रेलिया के खिलाफ उनका कैच आज भी विश्व के टॉप विकेट कीपर कैच में से एक है। इसी साल वो एशिया और उसके बाहर चतक लगाने वाले पहले भारते विकेट कीपर बल्लेबास बने। लेकिन 2018 में वो कई चोटों से जूज रहे थे। और जब उनकी सरजरी हुई तो रिशाप पंथ ने कसोटी पर खरे दड़ते हुए अपनी ताबर तोड़ बल्लेबाजी से टीम में अपना स्थान पका कर लिया। तो उन्हें सिर्फ तभी मौके मिले जब टीम की पहली पसंद को आराम दिया गया। और हाली में चैन करताओं ने एश्पस्ट कर दिया कि आगे स्रीकर भरत जैसे हुआ कीपर को तवज्जो दी जाएगी। पर उन्हें चैन के लिए मौके नहीं मिलेंगे और साथ ही उन्हें इस अन्यास के सुझाओ भी मिलने लगे। सहा ने अपने करियर में 40 टेस्ट नव एक दिशे मुखाबलों में करमशा 1330 और 41 रन मनाये हैं। दूसरे नंबर पर हैं नमनोजा। नमनोजा उन्दूरलब खिलाडियों में से एक हैं जो वेकट कीपिंग और बल्लेबाजी से बराबर युगदान देने में शक्षम थे। उनकी आकरसक श्ट्रोक प्ले से भरी बल्लेबाजी और फूरतीली कीपिंग एक घातक मिस्रण था। परंतो अफसोस की उन्हें वो मंच नहीं मिला जहां दुनिया उनकी प्रतिवा को देख पाती। उन्हें देखकर आज भी ऐसा लगता है मानोज भी उनमें काफी क्रिकट बचा है। और ये कहना बिलकुल भी घलत नहीं होगा कि वे सूची के सबसे बदकिस्मत खिलाडी हैं जनमें हर खोबी होने के बावजूद वो अंजाम न मिला जिसके वो हकतार थे। उनका पूरा करियर घरेलू क्रिकट में ही खत्म हो गया। उन्होंने 2006 में अपने पहले ही मैच में 86 रन बना कर सभी को काफी प्रभावित किया। और साथ ही उस वक्त किसी भी भारते बल्लेबाज द्वारा अपने पदारपड में सरवाध्यक रन बनाने का रेकॉर्ड भी बनाया। इसके लावा दोजार साथ टी ट्वेंटे फिर्शुकप में भारते टीम को विजेता बनने में भी उनका आम योगतान रहा। बल्लेबाजी के लावा उनकी फैटनेस और विकट कीपिंग भी लाजबाग थी। लेकिन भारते टीम में उन्हें कभी एक विकट कीपर के तौर पर देखा ही नहीं गया। रैसे तो उन्होंने लगातार घरेलू क्रिकेट और आईपिल में रन बना कर कई बार टीम में अपनी दावेदारी पेश की। लेकिन चैन करताओं ने उनके चैन में रुची नहीं दिखाई और इस नायाब हीरे का करियर केवल कुछ अंतरराष्टे मुखाबलों में ही समट कर रह गया। अलकि रॉवी ने एक इंटर्विय में बताया था कि उनमें भारत के लिए सफेज जर्सी में खेलना उनकी प्रात्मिकता थी। इसलिए उन्होंने 25 वर्ष की आउई में लंबी पादिया खेलने के अनकूल अपनी तकनीकी में भी काफी बदलाव किया और उनकी बल्लेबाजी के अक्रामकता कहीं खोशी गई। जिसे वो अपने करियर की सबसे बड़ी भूल भी मानते हैं लेकिन इसके बावजोद उन्होंने आस तक एक भी ट्रेस्ट खेलने का मौका नहीं मिला और 2015 के बाद वो निली जर्सी में भी कभी दिखाई नहीं दिये। एंगलन के खिलाब टेस्ट में परदालपर करने वाले ये सबसे कम उम्र के खिलाडी बने। उसी वर्स अंडर 19 वर्षुक अप खेल कराये पार्थिव जब क्योल 9 वर्स के थे उनके हाथों के उंगली कट गई। बावजोद इसके उनका गलव वर कमाल कर रहा। और पहले और उनके खेल में उचाबुकता नहीं दिखी। हाला कि उन्होंने कई अर्सर तक ये पारियां खेली। परन्त उन्हीं लंबे स्कोर में तब्दिल नहीं कर पाए। और सी के चलते टीम का संतोलन बनाये रखने के लिए रहुल दरविड को कीपिंग करनी पड़ी। और 2003 व और 2007 में वे प्रतम स्रेडी मुकाबलों की पांस पारियों में लगातार पांच शतक लगाने वाले पहले भारती बने। इसके बाद उन्होंने टीम में वापसी की लेकिन अब उन्हें अधित्तर एक सलामी वल्ले बाज की तोर पर देखा जाने लगा। घरेलू क्रिकेट म उन्हें दोबारा 2016 में भारतीय टेस्ट टीम में खेलने का मौका मिला। उस वक्त इपनी ररजी टीम गुजरात का नेतरतु कर रहे थे। और इंगलेंड के खिलते हुए उन्होंने सलामी बल्ले बाजी की और साथ ही एक भारतीय द्वारा दो टेस्ट खेलने के सबसे बनाए। उन्होंने कुल 194 मुकाबले खेले। जा इन्होंने 11,240 रम बनाए। जिसमें से 190 प्रतम स्रेडी मुकाबलों में उन्हों वतोर कीपर 26 शतक लगाए। जै कीपर के तौर उपर सरवाधिक है। इसके लाओं पार्थिप तीन बड़े घरेलू किताब जेतने वाले भी पहले कप्तान हैं। और हमारी सूची में सबसे पहला नाम शामिल होता है भारत के सबसे फिट और हिट मैज विनर की लाडियों में सुमार दनेश कार्दिका। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि तमिल नाडू के इस विकट कीपर बल्लेबाज ने अंतर अश्री क्रिके के खिलाप 2007 में खेली गई 129 रण की पारी जिसकी बदल भरत ने किस वर्सों के बाद बांगलादेश से ट्रेश ट्रेंखला जीती। परन्तो इसके बाद उनके फार्म में थोड़ी घिरावट आई। अलाकि घरियोली क्रिकेट में तो उन्होंने जमकर रन बनाए। लेकि इसे दिनिश्कारति को काफी कम मौके मिले। इसका अंदाज हम इसी बाद से लगा सकते हैं कि भारतिय द्वारा दो टेस्ट खेलने के बीस सबसे ज्यादा लंब अंतराल यानि 87 टेस्ट का अंचाहर रिकॉर्ड भी डीके के नाम है। उन्हों 2010 के बाद 2018 में अफगानिस्त एक इस्पेसल बल्लेबाज के तौर पर ही खिलाया जाता। इसी बजासे उनका करियर के भी उनकी प्रतिवा के अनकूल आगे नहीं बढ़ताया। अलाकि इसके लिए वे अधिक दबाओ देकर खेलने के लिए खुद को बढ़ंगार मानते हैं। मना कर उन्होंने भारत को शानदार जीत दिलाई। आईपल 2022 में कार्टिक ने RCB की तरफ से काफी अच्छा प्रदर्शन किया। जिसे देखते हैं उनका चैन साथ अफरीका और भारत के पांच टिवटेंटी मुकाबलों में हुआ और इसमें डीकी का बल्ला आग उगल रह है। कार्टिक की बल्ले बाजी में वो अनुभो और पैनापन दिख रहा है जिसकी भारत को दरकार है। दनिश कार्टिक ने अपनी कर्यर में अभी तक खेले गए 26 टेस्ट, 94 बेग दिवशिये, 35 टी-20 में करमशा, 1025, 1752 और 436 बनाए। वही 167 प्रथम सेड़ी मुकाबल हालकि धुनी का इसमें कोई कसूर नहीं था परंत इन खिलाडियों में भी काबलियत थी और क्योंकि इने नेखरने और खेल में सुधार करने की बजाय केवल, रेप्लेस्मेंट और बैकप के तौर पर एक के दुक्के मौके मिले। यही कारण है कि आकड़े उनकी प्रतिव